नमस्कार, मैं राजपुरोहित मधुर जी, आप देख रहे हैं Astro Tak. माँ भगवती के इस पवित्र नवरात्र के अंतर, शारदीय नवरात्र के अंतर्गत आज नौवां स्वरूप है, ऐसा विहंगम स्वरूप जो आपके, आपकी दिशा और दशा को एक अच्छी, एक अच्छे मार्ग पर ले जा सकता है, आपके विचारों को शुद्ध कर सकता है, आपके अंदर एक शक्ति स्थापित कर सकता है, आपके परिवार में एक नई ऊर्जा स्थापित कर सकता है, आपके जीवन में आने वाला पुत्र या पुत्री वो एक तेजवान हो सकती है, गुणवान हो सकती है, रूपवान हो सकती है, सौंदर्यवान हो सकती है, आदि आदि। आज के इस दिन अर्थात सिद्धिदात्री, मैं इसलिए बात यह कह रहा हूं कि आज संपूर्ण सिद्धियों को प्रदान करने वाली ऐसी माँ भगवती सिद्धिदात्री का दिन है। नौवां स्वरूप किसका होता है? नौवां स्वरूप माँ भगवती सिद्धिदात्री का होता है। और सिद्धियां कब प्राप्त होती हैं? जब शिव और शक्ति एक सूत्र में आ जाते हैं। महागौरी कब बनी? जब शिव और शक्ति का विवाह हो गया। अब महागौरी के बाद सिद्धिदात्री क्यों बनी? क्योंकि शिव और शक्ति एक सूत्र में सम्मिलित होकर के अर्धनारीश्वर स्वरूप में आ गए। अब संपूर्ण समाज की, संसार की, सनातन के कल्याण के लिए माँ भगवती के सुंदर विग्रह का हम पूजन कर रहे हैं। आज का पूजन यह संदेश देता है, यह संकेत देता है कि समाज में फैली हुई अराजकता, तमाम प्रकार से स्त्रियों के साथ जो अन्याय हो रहे हैं, बहनों के साथ, बेटियों के साथ जो अन्याय हो रहे हैं, आज की इस पूजन करने से उन मनुष्यों के अंदर अच्छे विचार उत्पन्न होंगे। साथ ही साथ समाज में फैले हुए कुकृत्य, जो तमाम प्रकार के ऐसे अपराध जो जन्म लेते हैं, तो वास्तव में आज के दिन पूजन करके संपूर्ण जनमानस अपने आप में सुखी महसूस करेगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं नवरात्रि के अंतिम दिन, अर्थात नवरात्रि का एक ऐसा पवित्र दिन जिसमें माँ भगवती सिद्धिदात्री का पूजन होगा। अब सिद्धिदात्री का पूजन करने के लिए उन्हें किन मंत्रों से उनका ध्यान, अर्चन, पूजन किया जाए, ये सबसे महत्वपूर्ण विषय है। अब आज के दिन जो विशेषकर आपको मंत्र पढ़ना है वह मंत्र ये है: खड्गम चक्रगदे सुचाप परिघान शूलम भुसुंडीम शिरः शंखम संदधतीम करैस्त्रिनयनाम सर्वांग भूषावृताम नीलास्मद्युतिमास्य पाद्य दशकाम सेवे महाकालिकाम यामस्तौत्स्वपिते हरो कमलजो हंतुम मधुम कैटभम। मधु और कैटभ का विनाश करने वाली, रक्त बीज का वध करने वाली, ऐसे तमाम राक्षसों का वध करने वाली हे माँ भगवती, हे माँ दुर्गा, हे माँ आदिशक्ति, हे माँ पराम्बा, हे जगदम्बा, आपको बारंबार नमस्कार है, आपको बारंबार नमस्कार है। ऐसे सुंदर ध्यान को करते हुए माँ भगवती के पूजन की तरफ आज बढ़े हम। आगे पूजन की तरफ जब हम बढ़ते हैं तो पूजन की प्रक्रिया में जैसे दैनिक पूजन आप करते चले आ रहे हैं, ठीक वैसे ही दैनिक पूजन होगा। जल से स्नान होगा, पंचामृत से स्नान होगा, पुनः शुद्ध जल से स्नान होगा, फिर जो है मस्तक पर सुंदर लाल टीका माँ भगवती के सुशोभित किया जाएगा। साथ ही साथ आज गुड़हल के पुष्पों की माला माँ भगवती को समर्पित की जाएगी, गुलाब के पुष्पों की माला माँ भगवती को समर्पित की जाएगी।
सुंदर उनके केसों में गजरा लगाया जाएगा। साथ ही साथ आज के दिन पुनः माँ भगवती का एक दुर्लभ श्रृंगार किया जाएगा। श्रृंगार के साथ साथ आज के ही दिन विशेषता माँ भगवती को यज्ञ यजन आदि करके उन समस्त नौ देवियों के जो उनका स्वरूप का आप फलाहार के रूप में फलाहार करते हुए या फलाहार रहते हुए जो आपने पूजन किया है, वह आज खीर और पूड़ी चढ़ा करके उस व्रत का समापन होगा। जी हाँ, जब हम भगवती के सुंदर दिव्य स्वरूप का अलंकार कर लेते हैं तो वास्तव में वो प्रतिभा अपने अंतरात्मा में बैठी हुई देवी उनके अंदर भी दिखाई पड़ने लगती है। यानी आपके अंदर ईश्वर जो बैठा हुआ है, जो साक्षात देवी बैठी हुई हैं और सामने जिस प्रतिमा का हम जो है श्रृंगार कर रहे हैं, जब दोनों का तारतम्य, दोनों दोनों का नयनों मिलन, नयन मिलन जब होता है तो ऐसे में आपके अंतर हृदय में बैठा हुआ वह ईश्वर, वह माँ भगवती एक बाल स्वरूप में अपने आप में खिलखिला उठती है और दर्शन देने लगती है। तो ऐसे में आज जो है, जो भगवती सिद्धिदात्री का यह पवित्र दिन है, उनको सिंदूर अवश्य समर्पित करें। सिंदूर वो जो है माताएं इसलिए समर्पित करें कि उनके पति को दीर्घायु प्राप्त हो। साथ ही साथ अबीर गुलाल, सुगंधित तेल और इत्र अवश्य चढ़ाएं, धूप दीप नैवेद्य चढ़ाएं। आज के दिन नैवेद्य में आपको खीर और पूड़ी का भोग लगाना है, तमाम प्रकार के मिष्ठान और फल को चढ़ाना है। साथ ही साथ यह ध्यान रहे कि जो माँ भगवती को आज प्रसाद चढ़ेगा वह संपूर्ण अपने हित मित्रों तक भी वह बटेगा। यह प्रसाद जितने लोगों तक जाएगा उतने लोगों के विकारों को वह समाप्त करेगा। तब ऐसी परिस्थिति में माँ भगवती को भोग लगाने के बाद आज सुंदर दिव्य आरती भी करेंगे। आरती से पूर्व बहुत सारे लोग हैं, यज्ञ अनुष्ठान संपन्न करेंगे, विसर्जन करेंगे। आपको जो सबसे महत्वपूर्ण विषय बता दें, कलश पर रखा हुआ नारियल, उस नारियल को लाल कपड़े में लपेट करके छः माह तक आने वाले नवरात्रि तक आप उसे स्थापित करना है। उसे फोड़ के खाना नहीं है, उस नारियल को स्थापित कर देना है। दूसरा, ये कलश में रखा हुआ जल, उस पवित्र जल को पूरे घर में अशुद्ध स्थान को छोड़ करके सभी स्थान को शुद्ध करना है। तीसरा ये कि जो नीचे जवा जमा रहता है उस जौ को लेकर के, उसी जौ को लेकर के एक सुपारी और कलश पर रखा हुआ जो चावल प्लेट में है उसको लेकर के और एक सिक्का जो चढ़ाया हुआ है, ये चारों चीज़ें आप एक ग्रंथि में बांध लें। बांधने के बाद अपने तिजोरी में आप रखना है। अब सीधा सीधा ये कि जो अगर मिट्टी का कलश है तो उसे आप बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें, पीपल के पेड़ के नीचे ले जा कर के रख दें। अन्यथा अगर वो धातु पात्र है, यानी कि वो तांबे का या पीतल का लोटा है या चांदी का लोटा है, आप साफ शुद्ध करके आप उसे रख सकते हैं। अन्य दूसरे यज्ञ में आप उसे पुनः प्रयोग कर सकते हैं। ऐसा करते हुए आप यज्ञ को जब विराम देने लगेंगे तो उस समय आपको जो यज्ञ करने के बाद भस्म होती है, वही भस्म आपको एक ऐसे पैकेट में रखनी है जो कि छः माह तक किसी भी प्रकार से अशुद्ध ना हो। उसे अपने पूजन स्थल पर आप संभाल करके रखें और आने वाली दुर्वृत्तियों का समन होगा, जो भी आपके यहाँ नकारात्मकता होगी वो अपने आप चली जाएगी। तो ऐसे में यह ध्यान रहे कि उस यज्ञ की बची हुई भभूति अवश्य ही अपने पास अपने घर में स्थापित करें। अब जब सबसे महत्वपूर्ण विषय यह है कि आज के ही दिन कन्या पूजन भी करना है। कन्या पूजन करके उनको जो 12 साल से कम आयु की कन्या है उन्हीं कन्याओं का विशेषकर पूजन करें। पूजन के साथ साथ उन्हें वस्त्र प्रदान करें, दक्षिणा प्रदान करें, फल प्रदान करें, साथ साथ पठन और पाठन की कुछ सामग्रियों को अवश्य ही दें। इतना करते हुए आप माँ भगवती का ध्यान करते हुए, सिद्धिदात्री का ध्यान करते हुए उन्हें प्रणाम करें और उनसे निवेदन करें, जिस प्रकार से इस नवरात्र में मैंने विधि विधान से आज आपका पूजन किया है, हे माँ भगवती, आज ऐसे ही हमारे ऊपर जीवन में कृपा बनाए रखना कि अगले वर्ष भी हम आपका विधि विधान से पूजन कर सकें। अब रही बात कि माँ भगवती को प्रसन्न करने के बाद और क्या-क्या करना है, आपको गाय का भी पूजन करना है, गंगा का भी पूजन करना है, माँ भगवती गायत्री को भी प्रणाम करना है, अपनी माता को भी प्रणाम करना है, बहन को भी प्रणाम करना है, साथ ही साथ अपने से बड़ों को प्रणाम करना है। अब दूसरी बात ये, इतना करने के बाद आज के दिन आपको जो है पक्षियों को भी भोजन कराना है, जिससे कि आपके जीवन से तमाम प्रकार के जो क्लेश हैं, जो लड़ाई झगड़े हैं, जो पाप ताप संताप हैं, उसका समन हो जाए। यही सामान्य पूजन की प्रक्रिया को करते हुए अब अंतिम में एक महा उपाय करना है। महा उपाय क्या करना है? उपाय तो मैंने बता दिया कि आपको जो लाल कपड़े में बांध करके नारियल को स्थापित करना है और जौ और चावल, अक्षत अर्थात और एक सिक्का और एक सुपारी, इतना आपको अपने तिजोरी में भी बांध करके रखना है। लेकिन एक महा उपाय खास खास जाते जाते आपको हम ये बता दें कि सिद्धिदात्री की माँ भगवती के इस पवित्र स्वरूप का पूजन करते हुए जो व्यक्ति नकारात्मकता से घिरा हो, तमाम प्रकार की नेगेटिव एनर्जी से घिरा हो, आज के दिन नींबू अपने सिर से सात बार घुमा करके दाहिने साइड से घुमाएं, सात बार घुमा करके उस नींबू को और दो भागों में काट करके लाल चंदन लगा करके यज्ञ कुंड के समीप रख दें। आपकी नकारात्मकता दूर हो जाएगी, आपके परिवार में फैली हुई नकारात्मकता दूर हो जाएगी। ऐसे सुंदर उपाय को करते हुए आज के दिन माँ भगवती के सुंदर गीतों का गायन करें, स्तोत्रों का गायन करें। जो व्यक्ति आज के दिन दुर्गा सप्तशती का पाठ करता है या उस उनके द्वारा किसी ब्राह्मण के द्वारा, विद्वान के द्वारा श्लोकों का श्रवण करता है, यकीनन मानिए उसके जीवन में भगवती की कृपा अवश्य ही प्राप्त होती है। आपको इस संपूर्ण सुंदर शारदीय नवरात्र की संपूर्ण कृपा माँ भगवती अपने कृपा से आपके आंचल में सदैव एक पुत्र एक पुत्री के रूप में सदैव विराजमान करें। आपके अंदर अच्छे विचार हों, आपके परिवार में एक सुंदर सी ऊर्जा व्याप्त हो, आप धर्म के रास्ते का पथ का चयन करते हुए अपना जीवन यापन करें। यही मंगल कामना है।
इसी मंगल कामना के साथ हम अपनी वाणी को भी विराम देंगे। साथ ही साथ आप हमारे साथ बने रहें astro Tak पर ऐसे ही तमाम जानकारियों को प्राप्त करने के लिए। नमस्कार।
अगर आप मुझसे जुड़ करके अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं और चाहते हैं कि आपकी समस्याओं को ज्योतिष के माध्यम से सुलझाया जाए, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं astro tak पर।